प्रश्न है, ऐसा कौन सा जानवर है जो आसमान में भेजने वाले दूसरे जानवर था? इसका जवाब आप पांच सेकंड में देते हैं तो आप जीनियस हैं। यदि आपको इसका जवाब नहीं पता है तो वीडियो को अंत तक देखिए, उत्तर सहित सब जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए आपको फोटो सहित ऑप्शन भी देते हैं। आपका ऑप्शन है ए बिल्ली, बी कुत्ता, सी खरगोश, डी हिरण। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कुत्ता। आइए जानते हैं इस कुत्ते के बारे में। कुत्ते का नाम लाइका था, अन्य नाम था कुदरयावका। प्रजाति था कैनिस लूपस फैमिलियरिस, नस्ल था मोंगरेल, लिंग था मादा। जन्म लाइका मास्को, सोवियत संघ उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। मृत्यु 3 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन, आयु तीन वर्ष। स्पुतनिक टू निम्न पृथ्वी की कक्षा में सक्रिय वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन। ख्याति का कारण पृथ्वी की परिक्रमा करने वाला पहला जानवर। इसके मालिक सोवियत अंतरिक्ष कार्यक्रम। वजन पाँच किलोग्राम यानी ग्यारह पौंड। रूसी में उन्नीस सौ चौवन से तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन एक सोवियत अंतरिक्ष कुत्ता था जो अंतरिक्ष में पहले जानवरों में से एक बन गया और पृथ्वी की परिक्रमा करने वाला यह पहला जानवर था। मॉस्को की सड़कों से भटकने वाली लाइका को सोवियत अंतरिक्ष यान स्पुतनिक दो के रहने के लिए चुना गया था, जिसे तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को बाहरी अंतरिक्ष में लॉन्च किया गया था। लाइका के मिशन के समय जीवित प्राणियों पर अंतरिक्ष उड़ान के प्रभाव के बारे में बहुत कम जानकारी थी और डेरबिट की तकनीक तब तक विकसित नहीं हुई थी, इसलिए लाइका के जीवित रहने की उम्मीद कभी नहीं की गई थी। कुछ वैज्ञानिकों का मानना था कि मनुष्य प्रक्षेपण या अंतरिक्ष की स्थितियों से बचने में असमर्थ होगा, इसलिए इंजीनियरों ने जानवरों की उड़ान को भविष्य में होने वाले मानव मिशन के लिए आवश्यक अग्रदूत के रूप देखा। यह प्रयोग यह साबित करने के लिए किया गया था कि एक जीवित यात्री को कक्षा में लॉन्च किया जा सकता है और वह एक माइक्रोग्रेविटी पर्यावरण को सहन कर सकता है। इससे भविष्य की मानव अंतरिक्ष यात्रा के लिए मार्ग प्रशस्त होता है और वैज्ञानिकों को इस बात पर पहली बार कोई सूचना प्रदान करता है कि जीवित प्राणी स्पेसफ्लाइट वातावरण में कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। लाइका की अतिताप ओवरहीटिंग से घंटे के भीतर मृत्यु हो गई, संभवतः केंद्रीय आर सात निर्वाहक की पेलोड से अलग होने में विफलता के कारण। उसकी मृत्यु का सही कारण और समय दो हज़ार दो तक सार्वजनिक यानी पब्लिक रिकॉर्ड नहीं किया गया था। इसके बजाय यह व्यापक रूप से बताया गया था कि जब उसकी ऑक्सीजन छह दिन की थी तब उसकी मृत्यु हो गई थी। जैसा कि सोवियत सरकार ने शुरू में दावा किया था, वह ऑक्सीजन की कमी से पहले से ही मर चुकी थी।
ग्यारह अप्रैल 2008 को रूसी अधिकारियों ने लाइका के लिए एक स्मारक का अनावरण किया। उसके सम्मान में मास्को में एक छोटा सा स्मारक उस सैन्य अनुसंधान सुविधा के पास बनाया गया था, जहां लाइका को अंतरिक्ष में जाने के लिए तैयार किया था। इसने एक रॉकेट के ऊपर खड़े एक कुत्ते को चित्रित किया। वह monument on the conquerors of space of Moscow में भी दिखाई देती है।